दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 2023 में हमें कौन सी coding लैंग्वेज सीखनी चाहिए एप्लीकेशन डेवलप करने के लिए, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है दोस्तों ये, जो coding लैंग्वेज सीखना चाहते हैं, जो IT field में आना चाहते हैं, एप्लीकेशन डेवलप करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। और मैं थोड़ा बहुत कंपैरिजन भी करने वाला हूँ। देखो, मैं मेरे ही सजेशन दे सकता हूँ, मेरे रिकमेंडेशन आपको दे सकता हूँ, बाकी आप और भी वीडियोस वॉच करके जज कर सकते हो, डिसीजन ले सकते हो। पर मुझे ऐसा लगता है कि जो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ उससे आपको एक अच्छा गाइडेंस मिल जाएगा, आप एक सही डिसीजन ले पाओगे कि मैं कौन सी programming लैंग्वेज को सीखूँ, ठीक है। देखो दोस्तों, जब कोई आप programming लैंग्वेज सीखने जा रहे हो उसके पहले आपको <clears throat> वैसे आप ये लोग कर, ये सब आप करते भी होंगे कि मार्केट रिसर्च करते होंगे कि किस coding लैंग्वेज को मैं सीखूंगा तो मेरी ज़्यादा सैलरी लगेगी, मैं ज़्यादा हाई पैकेज पे किसी भी कंपनी में लग जाऊंगा, ये ज़्यादातर आप सर्च करते होंगे। लेकिन आपको पता है ये आपको सर्च नहीं करना स्टार्टिंग में। यस, आपको ये नहीं सोचना है कि मैं कौन सी programming लैंग्वेज ईजी हो और वो मैं सीख लूँ और उसके बाद में मेरी किसी अच्छी कंपनी में पैकेज, अच्छा हाई पैकेज लग जाए। देखो दोनों ही नहीं हो सकता। अगर तो वो programming लैंग्वेज ईजी है तो आपका हाई पैकेज नहीं लगेगा, ठीक है। अगर वो हार्ड है तो सीखने में टाइम लगेगा, आपका वहाँ पे मन ही नहीं लगेगा सीखने में टाइम, मतलब आप सोच रहे हो सीखने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, हार्ड है तो मैं नहीं सीखूँ। ये पर्पज़, ये विजन लेके अगर आप coding सीखने आते हो तो आप coding नहीं सीख पाओगे, ठीक है। Coding सच में अगर आपको सीखना है ना तो सारी चीज़ें भूल जाओ, भूल जाओ कि मेरा कितना पैकेज लगेगा, भूल जाओ कि मेरे को आ, कौन सा ईजी है कौन सा हार्ड है, बस फोकस रहो कि बस आपको programming लैंग्वेज सीखनी है। यार इंटरेस्ट अपने अंदर से जब आप वो इंटरेस्ट को जगाओगे ना तब जाके आप coding सीख पाओगे। आप ये सोच के आ रहे हो कि मुझे पैसा कमाना है इसलिए मुझे coding सीखनी है, तो आप coding नहीं सीख पाओगे। ट्रस्ट मी, मेरे साथ ऐसा बहुत बार हुआ है। मैं, मैंने भी आपकी तरह पहले स्टार्टिंग में बहुत कंफ्यूज था। मैंने सोचा पहले एच टी एम एल सीख लूँ, सी एस एस सीख लूँ, फिर मुझे समझ में आया यार H T M L C S S तो जस्ट डिजाइनिंग के लिए होता है, फिर जावास्क्रिप्ट भी सीख लो, चलो ये सीख लिया, अब बैकएंड के लिए भी सीखना पड़ेगा, है ना। एक चीज़ आप, आप भी, भी जस्ट कंफ्यूज हो जाओगे कि ये क्या बोल रहा है, ये H T M L, C S S, JavaScript, backend के लिए पी एच पी, ये तो चार लैंग्वेज हो गए क्या, चारों सीखना पड़ेगा मैं? यस बिल्कुल, वेब डेवलपमेंट के लिए चारों सीखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो कंफ्यूज नहीं होना है, इजी सारे, ठीक है, इतना कुछ हार्ड नहीं है। पर ये इजी हार्ड वाला जब आपके दिमाग से जाएगा तभी आप coding कुछ भी सीख पाओगे, ठीक है। वैसे मेरे रिकमेंडेशन आपको ये रहेगा, अगर आप ऐप डेवलप करना चाहते हो, ठीक है, तो उसके लिए अलग से जावा सीखो और आईओएस के लिए कुछ दूसरी coding सीखो, मैं ये रिकमेंड नहीं करूँगा। अभी हर जगह लोग आजकल हाइब्रिड एप्लीकेशन डेवलप करा रहे हैं, एक ही बार coding की जाए और वो आईओएस में भी चले, एंड्रॉयड में भी चले, सभी यही चाहते हैं, ठीक है। तो आप लोगों को आप रिएक्ट ऑब्वियसली सीख सकते हो, पर मेरा रिकमेंडेशन रहेगा फ्लटर सीखो। फ्लटर बहुत आसान है, मैं एक्सपीरियंस बता रहा हूँ मेरा, आ, जो बहुत मतलब coding फील्ड से जो नहीं भी होंगे ना उनके लिए भी फ्लटर सीखना बहुत ज़्यादा आसान है। तो आप लोग फ्लटर सीखो 2023 में, और बहुत ज़्यादा हाई डिमांडिंग coding लैंग्वेज है, आने वाले टाइम पे भी बहुत ज़्यादा हाई डिमांडिंग होने वाला है ये लैंग्वेज।
BMW जैसी बड़े ब्रांड इस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को अगर यूज़ कर रहे हैं, मतलब कुछ तो बात है। और कुछ तो बात क्यों नहीं होगी, क्योंकि ये गूगल का प्रोडक्ट है यार, तो आपको यूज़ करना चाहिए। और आपको मेरे मेरा रिकमेंडेशन आपको फ्लटर सीखना चाहिए, ठीक है। अब फ्लटर सीखने जब आप जा रहे हो तो देखो, फ्लटर सीखने के बाद मैं एक और आपको फ़ायदा बताऊं, फ्लटर सीखने के बाद आप जावास्क्रिप्ट भी बहुत जल्दी सीख जाओगे। एक बार आपने पूरा फ्लटर सीख लिया, Dart Dart programming language, actually मैं फ्लटर बोल रहा हूँ, फ्लटर डार्ट पे ही बेस्ड है। सो डार्ट लैंग्वेज एक बार अगर आपने पूरा सीख लिया, आप जावास्क्रिप्ट पूरा सीख लोगे, लगभग नाइन्टी परसेंट तक सेम है वो, ठीक है। आपने जावास्क्रिप्ट सीख लिया, लगभग उसके कुछ बीस पच्चीस दिन का और प्रैक्टिस करोगे आप जावा सीख लोगे, यानी कि आप जावा पे बैकएंड भी डेवलप किया जा सकता है, ठीक है। तो जब आप एक बार एक बार अगर आपने डार्ट भी सीख लिया ना, आपके लिए H T M L, C S S, Java, JavaScript ये सब आसान हो जाएंगे। ये सब सीखने के लिए आपको हार्डली बीस से पच्चीस दिन सभी लैंग्वेजेस को देने हैं, फिर आप पूरा कंप्लीट सीख जाओगे। फिर सीखने के बाद जब आप पूरा सीख जा रहे हो, तब आपके दिमाग में थॉट्स लाओ कि मुझे पैसे कमाने हैं, और पैसे कमाने के लिए ट्रस्ट में अगर आपको ये सारे coding लैंग्वेजेस आते हैं, कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। आजकल तो फ्रीलांसिंग पे भी बहुत ज़्यादा डिमांड है और कंपनियों को यार चाहिए, कंपनियां ना स्ट्रगल करती हैं ऐसे डेवलपर फाइंड करने के लिए जिनको बैक एंड फ्रंट एंड दोनों आता हो। मैंने अभी तक मेरे मैं एक्सपीरियंस मेरे साथ मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, मैंने बहुत डेवलपर्स को हायर किया है, दोनों किसी एक डेवलपर को आता है ऐसा बहुत कम होता है, ठीक है। मिलते हैं और जिनको आता है वो बहुत ज़्यादा हाई पैकेज, उनकी डिमांड बहुत ज़्यादा रहती है। तो सोच लो कि पैसा कमाना जब आप स्टार्टिंग में ये जब थॉट दिमाग से हटा दोगे ना और जब प्रॉपरली सीख लोगे, पहले तो इतना मन में मान लो कि सच में आप बहुत ज़्यादा earning करने वाले हो, coding sikhne के बाद बहुत नेक्स्ट लेवल की earning करने वाले हो। उस लेवल की earning करने के लिए आपके आस पड़ोस रिश्तेदार वगैरह जो भी हैं वो सोचेंगे, आप उस लेवल पे चले जाओगे, ठीक है। पर उसके पहले आपका ये माइंड थॉट जो रहता है ना, ईजी वाला, किस कंपनी में जाऊंगा, ये सब हटा दो, फिर सीखने जाओ, तब ज़्यादा पैसे कमा पाओगे, ठीक है। मेरा रिकमेंडेशन मैंने आपको फ्लटर दिया है, बाकी आप और भी यूट्यूब पे वीडियोस वगैरह देख लो और आप भी देखो कि आपको फ्रंट फ्रंट एंड में जाना है, बैक एंड में जाना है, फ्रंट एंड बैक एंड ये इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने फ्लटर बोला है, डार्ट डार्ट ऑब्वियसली, ठीक है, डार्ट आप सीख लो, ईजी है। अब ये डार्ट फ्लटर में भाई कंफ्यूज मत हो जाना, कंफ्यूज हो भी रहे हो तो मुझे कमेंट करके बताओ, इस पर डिटेल में बताऊंगा फ्लटर क्या है, डार्ट क्या है, क्यों ये दोनों मिक्स किया जाता है ना, थोड़ा डिटेल में आपको अच्छे समझाऊंगा मैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताना इसके बारे में। अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं तो मैं नेक्स्ट वीडियो और डिटेल में बनाऊंगा, और अगर मेरी रिकमेंडेशन चाहिए तो और डिटेल में मैं वीडियो बनाऊंगा, बहुत ही ज़्यादा डिटेल में हम coding के थोड़े बहुत कंपेरिजन वगैरह भी करेंगे। ये वीडियो पसंद आया और आपका कोई दोस्त कंफ्यूज है coding वगैरह सीखने में, उसको आप ये वीडियो शेयर कर सकते हो। और अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को Like ज़रूर करना। अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को Subscribe कर लीजिए। Thank you दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।